आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, इलेक्ट्रोफोरेसिस में DNA को देखने के लिए किससे अभिरंजित किया जाता है? तो दोस्तों, हमें यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि जो इलेक्ट्रोफोरेसिस होता है उसमें DNA को जो देखने के लिए अभिरंजित किया जाता है वह किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों, इलेक्ट्रोफोरेसिस इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है हमें यह जान लेना चाहिए। तो दोस्तों, इलेक्ट्रोफोरेसिस एक तकनीक होती है। क्या होती है? एक तकनीक होती है जिसके द्वारा जो DNA होता है, क्या होता है? DNA उसको उसके आवेश के आधार पर, किसके आधार पर? आवेश के आधार पर उसके जो खंड होते हैं उसको अलग किया जाता है। आवेश के आधार पर DNA खंडों को या DNA के टुकड़ों को क्या किया जाता है? अलग किया जा सकता है, अलग किया जाता है। और DNA पे कौन सा चार्ज होता है? DNA पर, DNA पर ऋणात्मक, ऋणात्मक आवेश होता है। कौन सा आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश होता है। ठीक है, ऋणात्मक आवेश क्यों होता है? क्योंकि उसमें जो फॉस्फोरिक एसिड होता है H three P O four hypo sorry H three P O four minus hypo phosphorus, क्या होता है? हाइपोफॉस्फोरस अम्ल होता है। उसके कारण उस पर क्या होता है? नेगेटिव चार्ज होता है, यानी कि ऋणात्मक आवेश होता है। और इलेक्ट्रोफोरेसिस में जो DNA होता है उसे किससे अभिरंजित किया जाता है? क्या किया जाता है? अभिरंजित किया जाता है। तो दोस्तों उसे एक डाई के द्वारा, किसके द्वारा? डाई के द्वारा अभिरंजित किया जाता है, जिसका नाम होता है ब्रोमोफिनॉल ब्लू। क्या होता है? ब्रोमोफिनॉल ब्लू डाई के द्वारा अभिरंजित किया जाता है, जो कि इसके कलर की होती है, नीले रंग की होती है। ठीक है, और यह कहाँ जुड़ती है? DNA के शुगर फॉस्फेट, जो रीढ़ की हड्डी होती है, शुगर फॉस्फेट बैकबोन पर, शुगर फॉस्फेट बैकबोन। ठीक है, जो DNA में शुगर फॉस्फेट शर्करा होती है उसके जो बैकबोन बनाता है जो DNA की, उसके साथ नीले रंग की यह डाई जुड़ जाती है। तो दोस्तों, हमारा प्रश्न था इलेक्ट्रोफोरेसिस में DNA को देखने के लिए किससे अभिरंजित किया जाता है? तो दोस्तों, हमने सबसे पहले देखा कि इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है। तो दोस्तों, इलेक्ट्रोफोरेसिस में DNA को उसके आवेश के आधार पर उसके DNA खंडों को क्या किया जाता है, अलग किया जाता है और DNA पर ऋणात्मक आवेश होता है और वह ऋणात्मक आवेश हाइपोफॉस्फोरस अम्ल के कारण होता है। और DNA को अभिरंजित किस के द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों, DNA को अभिरंजित डाई के द्वारा किया जाता है जिसका नाम है ब्रोमोफिनॉल ब्लू, और यह नीले रंग की डाई होती है जो कि DNA के शुगर फॉस्फेट बैकबोन से जाकर जुड़ जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।